नमस्कार, जय जोहार। क्या आप भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं? क्या आप भी मेमोरी टेक्निक्स और ट्रिक्स के जरिए बहुत ही कम समय में स्मार्ट स्टडी करना चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि CGVYAPAM TOPPER आपको पढ़ाए? तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes ऐप। यहाँ 10 से अधिक गवर्नमेंट एग्जाम्स क्रैक करने वाले और CGVYAPAM टॉप करने वाले योगेंद्र सर CGPSC और CGVYAPAM के अंतर्गत होने वाले सभी एग्जाम्स की तैयारी कराएंगे। तो डाउनलोड करिए Yogendra Sahu Classes app to be the best, learn from the best.
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Yogendra Sahu Online Classes में। मैं हूं आकाश चंद्राकर और प्रयोगशाला परिचारक की जो ये साइंस की सीरीज चल रही थी उसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं ह्यूमन डिसीज और उसके सिम्टम्स और कैसे उसके Treatment होते हैं, इससे संबंधित क्वेश्चंस के बारे में। जिन लोगों ने कोर्स के साथ जुड़े हुए थे और मेरे से पढ़ा हुआ है उनको ज़रूर इनसे सारे क्वेश्चंस बनेंगे। जो नहीं जुड़े हुए थे उनसे मैं आग्रह करूंगा कि अगर आप चाहते हो बेहतरीन तरीके से तैयारी करना तो कोर्स के साथ जुड़ जाओ, ठीक है। प्रयोगशाला परिचारक एक बहुत लंबे टाइम तक रुका हुआ वैकेंसी है। आगे कब होगा, कैसे होगा, किस समय पर होगा, कितने जल्दी इससे एग्जाम हो जाएंगे, इसके बारे में कुछ भी कहा नहीं जा सकता। इसलिए जितना हो सके आप चीज़ों के साथ जुड़े रहो, सब्जेक्ट के साथ जुड़े रहो। मानता हूँ कि एग्ज़ाम लंबे समय तक नहीं होता है तो पढ़ाई से मन हटता है, इसलिए Test Series, ये जो हमारा वीडियो सीरीज़ है, इसलिए हम लोग चला रहे हैं ताकि लोग अगर पढ़ने में नहीं भी इंटरेस्ट ले रहे, कम से कम वीडियो देखते चलेंगे, क्वेश्चंस को देखते चलेंगे, सुनते चलेंगे, तो उनके माइंड में बार-बार वो रिकॉल होते रहेगा। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो सीरीज़ को शेयर करते रहिएगा, देखते रहिएगा, ठीक है। बीच में अभी मेरी सेहत ठीक नहीं थी, इस वजह से लगातार क्लासेस नहीं आ पाई हैं। अब कोशिश होंगी कि जैसे जैसे सेहत में सुधार आ रहा है लगातार क्लासेस आती रहे, ठीक है। तो वीडियो को लगातार आप लोग प्यार अपना बनाए रखना, शेयर करते रहना। और साथ में मैं कहूँगा कि इसका जो Test Series है हम लोगों ने भी उसको भी लॉन्च करके रखा है 99 रुपीज़ पर प्रयोगशाला परिचारक का। वो Test Series आप परचेस करके पहले की तैयारियों को कितना आपका था उसका भी आकलन कर सकते हो और साथ में वह भी अभी वापस से आप उसको परचेस करके फिर से दिलाकर देख सकते हो, ठीक है। चलिए पहले क्वेश्चन से शुरुआत करेंगे। <coughs> सॉरी, पहला क्वेश्चन क्या बोलता है? क्विनिन, या इसी को ही कुनैन बोलते हैं, ठीक है। क्विनिन कुनैन एक ही चीज होता है। मलेरिया की एक आम दवा है जो वृक्ष की छाल से प्राप्त की जाती है। किस वृक्ष की छाल से प्राप्त की जाती है? जो क्विनिन दवाई जो होता है ना, और जो मैंने शब्द यूज किया कुनैन यहाँ पर दिया हुआ है, यही इसका राइट आंसर है।
इसको कभी कभी कुनैन नामक दवा भी बोला जाता है और कुनैन वृक्ष की छाल से बनने वाली दवा को क्विनीन भी बोला जाता है। तो आपको दवाई के रूप में जब पूछे क्विनीन या कुनैन तो दोनों सही हो सकता है, एक ही चीज लिखा हुआ आपको मिलेगा, दोनों नहीं मिलेगा, ठीक है। लेकिन अगर किस पेड़ के बोले तो स्पेसिफिक उस पेड़ के लिए हम लोग कुनैन शब्द को यूज करते हैं, ठीक है। तो कुनैन नामक पेड़ की छाल से हम लोग मलेरिया नामक जो बीमारी होती है उसकी दवा उपचार किए जाते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार इसको पूछा जाता है, ठीक है, तो ये ध्यान में रखना। और व्यापम के किसी भी एग्जाम में अगर तीन नंबर का भी साइंस पूछता है ना तो उसमें डिसीज से क्वेश्चन जरूर रहते हैं। और ये तो आपका पर्टिकुलर बीस नंबर का केवल और केवल बायो आने वाला है, तो सोचो इसमें वेटेज कितना अच्छा खासा रहेगा डिसीज वाले से, कम से कम दो क्वेश्चन तो आपको देखने के लिए मिलेंगे ही मिलेंगे। चलो दूसरा क्वेश्चन क्या बोलता है, हेपेटाइटिस ए किसके कारण होता है? हेपेटाइटिस क्या है? तो हेपेटाइटिस ए किसके कारण होता है ये ध्यान में रखना। पहली बात तो भैया ये हेपेटाइटिस ए बी सी अलग अलग प्रकार का होता है, ठीक है। ये आपके लीवर से रिलेटेड बीमारी होता है। और ये हेपेटाइटिस जो अलग अलग टाइप के होते हैं उसमें से एक को हम लोग पीलिया भी बोलते हैं, जिसमें त्वचा का रंग, आंखों का रंग पीला होना चालू हो जाता है, ठीक। ये होता किसके कारण है? बैक्टीरिया के कारण, मच्छर के काटने से, ठीक है, या फिर प्रोटोजोआ से, वायरस से। तो ये बेसिकली वायरस से होने वाला, वायरल वायरल ये एक प्रकार का क्या होता है आपका डिसीज होता है, वायरस से होता है हेपेटाइटिस ए, ध्यान में रखना। इससे पहले मलेरिया पढ़ा, मलेरिया किसमें होता है? परजीवी से होता है, प्रोटोजोआ से होता है, ठीक है। मादा एनाफिलिस जो मॉस्किटो होता है वो अगर किसी व्यक्ति को काट दिए और उसके अंतर्गत प्लाज्मोडियम जीवाणु, बैक्टीरिया या फिर परजीवी बोलते हैं, प्लाज्मोडियम परजीवी पैरासाइट, वो अगर मौजूद होता है तो वो किसी भी व्यक्ति को काटने से उसको मलेरिया हो जाता है। तो पैरासाइट से होने वाला था, ये वायरस से होने वाला था। अलग अलग प्रकार से होते हैं, ठीक है। तो प्रोटोजोआ से होने वाले रोग बहुत सारे हैं आपके, जैसे कि पायरिया बोल सकते हो, जो दांतों मसूड़ों में सड़न होता है वो सबको बोल सकते हो आप, ठीक है। साथ में आप जो फाइलेरिया है, फाइलेरिया को तो नहीं, बेसिकली पेचिस को बोल सकते हो, निद्रा रोग जो होता है, मलेरिया, काला ज्वर, ये सबको आप बोल सकते हैं, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तीसरा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? Which of the following statement is incorrect. तो भैया हमको इनकरेक्ट और करेक्ट कैसे मालूम चलेगा? कथन करण वाले क्वेश्चन आ रहे हैं ना आजकल व्यापम में, कैसे मालूम चलेगा? जब आपकी पकड़ अच्छे है, अच्छी तरीके से है थ्योरी में, तो थ्योरी पढ़ना बेहद जरूरी हो गया है, ठीक है। पहला, अब ऐसा नहीं है कि सिंगल आपको पूछ देगा, जैसे ऊपर में था कुनैन वृक्ष के बारे में आपको पूछा ना, वो जानकारी होना चाहिए। ऐसा नहीं कि मलेरिया के परजीवी का नाम क्या है, मलेरिया किस मच्छर के काटने से होता है, वो नहीं आपको पूछेगा। केवल मलेरिया से भी क्वेश्चन देना हो तो तीन चार पॉइंट वो घुसाकर पूछेगा। अब जैसे कि इसमें दिया है, देखते हैं, मलेरिया एडीज नामक मच्छर के काटने से होता है, कौन सा कथन गलत है? तो पहला ही गलत दिख रहा है जी, पहला ही गलत दिख रहा है। एडीज थोड़ी ना होता है, वो तो मादा एनाफिलिस मॉस्किटो के काटने से होता है। किसके? मादा एनाफिलिस मॉस्किटो के काटने से होता है, तो गलत हो गया। दूसरा, मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक परजीवी पैरासाइट से फैलता है। हाँ बिल्कुल सही बात है, ये तो गलत पूछा था तो पहला ही गलत है। दूसरा देखते हैं आगे, हम हमको पेयर बनाना है, एक दो गलत है, एक दो तीन चार क्या क्या गलत है। तो पहला गलत मिल गया, ठीक है, दूसरा सही है। तीसरा, सामान्यतः इसके इलाज के लिए क्विनिन दवा का प्रयोग करते हैं, सही है। या विशेष रूप से संक्रमित दवा, संक्रमित मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता सही है। तो यही गलत था आपका, केवल एक। ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है यहाँ पर केवल एक, किस, किस में दिख रहा है? ऑप्शन नंबर सी में दिख रहा है, ठीक है, ओनली वन। तो ये एडीज मच्छर के काटने से भी कुछ होता है क्या? डेंगू, बेसिकली डेंगू को बोला जाता है कि वो एडीज मच्छर के काटने से होता है, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न चौथा, श्वसन तंत्र से संबंधित विभिन्न रोग किस प्रकार के प्रदूषण के कारण होता है? भैया श्वसन तंत्र वाला किस प्रकार का प्रदूषण होगा? Air pollution, soil, water, noise, सीधी सी बात है। एयर, सांस किसमें लेते हो? हवा में, वायु में लेते हो, तो वायु प्रदूषण से ही आपकी ये सारी बीमारियां फैलती है, विशेषकर कुछ चीजें तो अलग तरीके से फैलेंगी। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी जीवाणु द्वारा होती है? जीवाणु द्वारा कौन सी होती है? जीवाणु मतलब बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया से होने वाले ना वैसे आपके बहुत सारे आते हैं बैक्टीरिया से होने वाले, जैसे प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ के लिए आप एक ट्रिक ही याद कर लो, सारे ट्रिक तो नहीं बताऊंगा आपको, Course Purchase करके उसके लिए पढ़ना पड़ेगा, नहीं तो हमारे ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो Course Purchase करके रखें उनको लॉस ना हो इसलिए, ठीक है। तो पानी पे मक्का, ये वाला आपको मैं ट्रिक बता देता हूँ। ऐसे बहुत सारे ट्रिक हैं हमारे सारे के सारे, जितने भी इन, इन्फेक्शन बोल लो, डिसीज बोल लो, उनको याद करने का। तो ये प्रोटोजोआ पर होते, होने वाले रोग होते हैं। कौन से? प्रोटोजोआ पर होने वाले रोग होते हैं, ठीक है। पा से आप याद रख सकते हो पेचिस को, या, पे, पे से आप याद रखोगे पेचिस को, नी से निद्रा याद रखोगे, पायरिया याद रखोगे, मलेरिया याद रखोगे और काला ज्वर, ठीक है। ये सब आपको याद रखना है। किसका ये? ये है आपका प्रोटोजोआ। तो प्रोटोजोआ से होने वाले रोग का ये ट्रिक था। इसी तरीके से और भी बाकी सब की चीज़ें, चीज़ों की ट्रिक है, आपको याद रखना है, तो उसके लिए आप Course Purchase कर सकते हैं, ठीक। तो वैसे ये बैक्टीरिया से रिलेटेड इतने सारे दिए हैं, इनमें से कौन कौन से होता है इसके बारे में पूछ रहे हैं। तो एंथ्रेक्स, एंथ्रेक्स होता है बैक्टीरिया के द्वारा, सही है। कालरा, कालरा भी ये भी होता है क्योंकि गंदे पानी से हैजा फैलता है, उसमें बैक्टीरिया रहते हैं। ट्यूबरक्लोसिस ये भी बैक्टीरिया से ही फैलता है। काली खांसी, इसको पर्ट्यूटिस भी बोलते हैं, ये भी होता है। डिप्थीरिया ये भी सही है, और टिटनेस, ये सारे के सारे जो होते हैं आपके बेसिकली बैक्टीरिया से होने वाले रोग हैं। तो ऑल ऑफ द अबो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबो। और जो पानी पे मक्का मैंने बताया वो प्रोटोजोआ से होने वाले रोग थे। अगला, इनमें से कौन सी बीमारी, अच्छा इसमें कभी-कभी ये भी पूछता है कि आ, कौन सा जो डिसीज है किस अंग को प्रभावित करता है। बेसिकली आपका जो टिटनेस है, डिप्थीरिया है, ये लोग आपके तंत्रिका तंत्र को, नर्वस सिस्टम को ज़्यादा अफेक्ट करते हैं, ठीक है। काली खांसी श्वसन, जो श्वास नली होती है ट्रैकिया, उसको करता है। हैजा आपके आंत को करता है, इंटेस्टाइन को। ट्यूबरकुलोसिस जो क्षय रोग होता है वो आपके फेफड़े पर, लंग्स पर अफेक्ट डालता है। <clears throat> आगे, इनमें से कौन सी बीमारी विषाणु जनित होती है? Which of the this disease is viral. Viral मतलब विषाणु से कौन सा होगा? अभी मैंने डिप्थीरिया बताया, बैक्टीरिया। टाइफाइड ये भी बैक्टीरिया से होता है, गंदे पानी से होता है। ट्यूबरक्लोसिस बैक्टीरिया होता है। बचा क्या? मिसल्स, खसरा। खसरा जो होता है ये आपके वायरस से होने वाला रोग है। खसरा हो गया, चेचक हो गया, रेबीज हो गया, एड्स हो गया, ये सारे जितने भी हैं आपके सारे के सारे किसमें आ जाते हैं? वायरल में आ जाते हैं, वायरस से होने वाले रोग होते हैं। इसमें एड्स बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, एड्स बहुत बार पूछा गया है व्यापम के एग्जाम में। आपका मिसल्स पूछा गया है, चेचक पूछा गया है, रेबीज पूछा गया है, ये सब किसके होते हैं? याद रखना, वायरस से होने वाले रोग होते हैं, वायरस से होने वाले रोग होते हैं। ठीक है, डेंगू वेंगू ये सब भी आ जाते हैं उसी में। आगे, इनमें से कौन सी बीमारी वायु के माध्यम से नहीं फैलती? Which of the following disease is not spread through the air? सामान्य जुकाम फैलता है, ये तो सामान्य जो वायरल इन्फेक्शन होता है वो तो वायु के माध्यम से, हवा के माध्यम से ही फैलता है। निमोनिया ये भी फैलेगा। तपेदिक ट्यूबरक्लोसिस से भी फैलता है, खांसने वाने से फैल जाता है ये। <clears throat> बचा क्या? कॉलरा, हैजा, ये आपके गंदे पानी से फैलता है, ना कि वायु से। तो हैजा जो होता है पानी से फैलने वाला रोग है। आगे, हैजा रोग का कारक कौन सा है? हैजा रोग को हम लोग कॉलरा बोलते हैं। और जितने भी आप बैक्टीरियल इन्फेक्शन के बारे में पढ़ोगे ना, उसका जो इंग्लिश नेमिंग रहता है और उसके जो बैक्टीरिया का नेमिंग रहता है उसी से उस आ, क्या बोलना चाहिए कि डिसीज का नाम करते हैं। जैसे कि कॉलरा, कॉलरा या फिर हैजा रोग जो बोलते हैं, इसका जो रहेगा विब्रियो कॉलेरी। अब देखो कॉलेरी वर्ड आ रहा है और इसी कॉलेरी वर्ड से ही इस डिसीज का नाम कॉलरा निकल कर आया है। तो बहुत सारे बैक्टीरिया, बहुत सारे नहीं लगभग सभी बैक्टीरियल जो इन्फेक्शन होते हैं, बैक्टीरियल जो डिसीज होते हैं, उनके जो बैक्टीरिया का जो नाम रहेगा उनके नाम से मिलता जुलता ही रहेगा, तो कभी भी आपको दिक्कत नहीं होगा। तो ये एक तरीका है सेंस का पहचानने का, ठीक है। तो कॉलेरा किसका? Vibrio cholerae. H I V ये तो एड्स का होता है, प्लाज्मोडियम तो मैंने बता दिया किसका है। अगला स्वाइन फ्लू इनमें से किसकी वजह से होता है? स्वाइन फ्लू, तो स्वाइन फ्लू जो होता है ना भैया, ये फ्लू फ्लू बीमारी होता है। और फ्लू हमेशा आपको क्या याद रखना है, फ्लू जब भी हो किसी भी प्रकार का तो वो होता है आपके विषाणु से, <clears throat> ठीक है। जैसे बर्ड फ्लू भी होता है, बहुत सारे फ्लू हैं, ये सब अधिकतर क्या होते हैं आपके विषाणु से जनित रोग होते हैं। अगला क्षय रोग, क्षय रोग किसके द्वारा फैला फैलने वाला रोग है? क्षय रोग, क्षय रोग को हम लोग इसी को क्या बोलते हैं? ट्यूबरक्लोसिस बोलते हैं क्षय रोग। अब ये किसके माध्यम से होता है ट्यूबरक्लोसिस? तो ये आपको नाम ही में दिख रहा है, इसमें क्या दिख रहा है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। मैंने बोला ना आपके जितने भी बैक्टीरिया वाले डिसीज होंगे उसके बैक्टीरिया के नाम से ही उसके डिसीज का नाम आया था। तो ट्यूबरक्लोसिस जो है इसी माइकोबैक्टीरियम के नाम से जुड़ा होगा। बाकी देखो, बाकी सब अलग है आपके। इन्फ्लुएंजा वायरस ये अलग है, वायरस से होने वाला है, तो ऑप्शन ए करेक्ट है। तो ट्यूबरक्लोसिस देख लो किसमें मिल रहा था, जिसमें मिल रहा था आपका राइट आंसर।
और ये कभी नहीं होगा कि दो ऑप्शन में एक साथ ट्यूबरक्लोसिस वाले वर्ड आपको देखने को मिले, वो कभी नहीं होता है। अगला, पेप्टिक अल्सर इनमें से किस जीवाणु के वजह से होता है, जी, किस जीव की वजह से होता है, तो जीवाणु ही है। बैक्टीरिया, बैक्टीरिया की वजह से पेप्टिक अल्सर होता है, ठीक है। अल्सर नामक जो बीमारी होती है उसमें मेन जो रीज़न होता है वो बैक्टीरिया होता है। अगर ऐसा कुछ है जो कोर्स के साथ जुड़े हैं और जो नया पॉइंट अगर आपको मिल रहा है तो उसको जरूर नोट करते हुए चलना, क्योंकि थ्योरी में आप कितना भी चीज़ों को पढ़ लो, एमसीक्यू में कुछ ना कुछ नया पॉइंट आपको मिलता ही है, तो वो नोट करते जरूर चलोगे तो आप दूसरे लोगों से आगे रहोगे। अगला है, जल में पाए जाने वाले इनमें से कौन से प्रदूषकों से मिनी माता रोग होता है? मिनी माता, मिनी माता रोग बेसिकली जो मिनी माता रोग होता है वो पारा से होता है। पारा, हिंदी में पारा बोलते हैं, इंग्लिश में मरकरी एच जी, मरकरी या पारा से होता है। अब देख लो ऑप्शन किसमें मरकरी, ऑप्शन भी है मिथाइल मरकरी। तो मरकरी से होने वाला रोग होता है मिनी माता रोग। कैसे याद रहेगा इसका ट्रिक मैं बता देता हूँ। मिनी माता, मिनी माता हमारे राज्य की प्रथम महिला सांसद थी। हमारा जो विधानसभा का नाम है वो भी मिनी माता के नाम पर है। और बहुत जगह में देखोगे जितने भी स्पेशल पर्सन रहते हैं उनके नाम पर कोई मोहल्ला, कोई वार्ड, किसी नगर का नाम रखते हैं। तो नगर वगर को पहले हम लोग पारा के नाम से जानते थे, तो उसी को कैसे डिलीट कर सकते हो? मिनी माता पारा। क्या? मिनी माता पारा, किसी भी पारा का नाम हो सकता है ना, जवाहर पारा, गांधी पारा हो जाता है, वैसे मिनी माता पारा। तो पारा से होने वाला रोग क्या है? मिनी माता रोग होता है, ठीक। तो जल में मिलने से होता है, इसको याद रखना। फिर आगे चलते हैं, निद्रालुता रोग इनमें से किसके कारण होता है? मतलब स्लीप एपिनिया, ठीक है। स्लीप एपिनिया किसके माध्यम से होता है? तो भैया जो स्लीप एपिनिया होता है ना वो आपके सीसी मक्खी के कारण होता है। किसके माध्यम से होता है? सीसी मक्खी। ये जो सीसी मक्खी अलग अलग प्रकार के मक्खी होते हैं, उसमें से जो सीसी मक्खी है उसके माध्यम से क्या होती है? स्लीप एपिनिया होता है। सोए सोए आप क्या करते हो? सी सी सो सोना सी स्लीप, ठीक। चलो आगे देखते हैं, बर्ड फ्लू। बर्ड फ्लू किसके कारण होता है? तो ये पूरा वायरस का नाम आपको याद रखना पड़ेगा ना। ये बर्ड फ्लू, जैसे उसमें वायरस का हम लोगों ने नाम याद नहीं रखा था, केवल स्वाइन फ्लू को वायरस के माध्यम से होता था ये पढ़ लिए थे, लेकिन इसमें आपको वायरस का नाम याद रखना पड़ेगा। वो क्या है आपका? एच फाइव, ये वाला H five N one virus, H five N one virus ये होता है। क्या होता है ये? आपका बर्ड फ्लू के लिए उत्तरदायी होता है। अगला चलते हैं आगे, निम्नलिखित में से किसके कारण काला आजार रोग नामक रोग होता है? तो काला आजार रोग मैंने अभी बताया था आपको, प्रोटोजोआ के कारण होने वाला रोग है। किसके कारण होता है ये? प्रोटोजोआ के कारण। पानी पे मक्का पढ़ाया ना अभी आपको, तो का जो आया था काला आजार रोग इसी के कारण होता है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिएगा।
अगला, निम्नलिखित में से किसके कारण का, ये तो हो गया। अगला प्रश्न, किसकी कमी की वजह से क्वाशियोरकर नामक विकार उत्पन्न होता है? जो क्वाशियोरकर जो बीमारी है ना, अधिकतर बच्चों में ज़्यादा देखने के लिए मिलता है। जब बच्चे क्या होते हैं, ग्रोथ के एज में होते हैं, तो उनके शरीर को अगर अच्छे से प्रोटीन की कमी, सॉरी कमी बोलता, प्रोटीन की पूर्ति नहीं हो पा रही है, अच्छे तरीके से उनकी फुलफिलमेंट नहीं हो पा रहा प्रोटीन का, तो ये रोग निकल कर आता है क्वाशियोरकर। तो किसकी कमी से होता है, किसका की कमी की वजह से होता है? तो प्रोटीन, प्रोटीन की कमी से ये होता है क्वाशियोरकर। क्या होता है? क्वाशियोरकर। एक और होता है मरास्मस, केवल क्वाशियोरकर नहीं होता, एक और होता है मरास्मस, ठीक है। क्वाशियोरकर को सूजा रोग बोलते हैं और मरास्मस को सूखा रोग बोलते हैं, दो अलग अलग और नाम है उसके। चलो आगे चलते हैं। एडिज मच्छर, डेंगू, अभी मैंने बताया था एडिज मच्छर की क्या है, डेंगू है। एडिज मच्छर याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है डेंगू, क्योंकि मलेरिया बहुत पूछ चुका है, अब डेंगू में ही जाएगा, क्योंकि अब डेंगू का ज़्यादातर हाँ आपको रिपोर्ट देखने को मिलता है, मलेरिया बहुत कम हो गया है। H I V, H I V का इलाज नहीं होने पर क्या हो सकता है? एड्स हो सकता है। एच आई वी का इलाज अभी तक तो पॉसिबल नहीं है, एड्स ही होगा और क्या होगा, ठीक है। इसका पूरा नाम भी बार बार पूछा गया है Railway, Railway के एग्जाम में, तो छोड़ ही दो। व्यापम, हम लोग व्यापम की तैयारी कर रहे हैं अभी, तो उसके हिसाब से खैर ये सब Railway में भी आपको देखने को मिलेंगे सेम क्वेश्चन। अगर आप Railway की तैयारी कर रहे हो, जैसे कि एनटीपीसी का एग्जाम, एनटीपीसी बोलता हूँ, एएलपी का एग्जाम शुरू हो चुका है, तो ये क्वेश्चन अगर आप लगातार करते रहोगे तो वहाँ पर भी आपको हेल्प मिलेगा। और एनटीपीसी की जो सीरीज लगातार चली रही है, ठीक है, उसको भी देखते रहिएगा। तो वहाँ पर दोनों सब्जेक्ट की अलग अलग तरीके से तैयारी हो जाएगी, एक आपकी एनटीपीसी में जो फिजिक्स चल रही है उसकी, और यहाँ पर प्रयोगशाला परिचारक के लिए जो बायो की सीरीज चल रही थी बायो की तैयारी, तो दोनों जरूर देखिएगा, दोनों से आपके दोनों सब्जेक्ट की तैयारी होती रहेगी। एचआईवी ये बार बार पूछा गया आपके 3 से 4 बार, आप 2018 से लेकर अभी तक के एग्जाम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाकर देखोगे, एच आई वी एड्स, इसका फुल फॉर्म, एड्स किसके कारण होता है, ये सब बार बार पूछा गया है। तो एच आई वी का पूरा नाम क्या होता है? इसका पूरा नाम होता है ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। तो ये आपके ऑप्शन ए में दिख रहा है, human immuno deficiency virus, human immuno deficiency virus, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ह्यूमन इम्यूनो डेफिशिएंसी वायरस, ये जो होता है एड्स रोग, इसको जो एच आई वी वाला जो वायरस है वो आपके इम्यून सिस्टम को डैमेज करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता या आपके रोग प्रतिरोधक प्रणाली को जो होता है इम्यून सिस्टम को, उसको डैमेज कर देता है, और इसकी वजह से व्यक्ति को हर प्रकार की बीमारी लगने लग जाती है। थोड़े थोड़े में बुखार आएगा, सर्दी खांसी ये तक लगातार लगे रहता है, या कोई भी उसके बगल में <clears throat> कोई दूसरा घातक बीमारी वाला व्यक्ति जैसे टीबी वाला हो गया है ना, तो वो टीबी उसको हो सकता है, क्योंकि छींकने खांसने से फैलता है। अगर आपका इम्यून सिस्टम अच्छा हो तो शायद ना फैले, लेकिन एचआईवी के कारण इम्यून सिस्टम डैमेज हो जाता है और बाकी सभी बीमारी ईजिली होने लग जाती है, इसलिए घातक है।
<clears throat> अगला प्रश्न है, एड्स का पूर्ण रूप क्या है? ये भी बार बार पूछा गया है। तो एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम, क्या नाम है इसका? एक्वायर्ड इम्यून या इम्यूनो बोलते हैं, डेफिशिएंसी सिंड्रोम होता है। तो acquired immune deficiency syndrome, option A इसे करेक्ट आंसर। आगे देखते हैं, वैज्ञानिक और उनके आविष्कार का सही मिलान करें, ठीक है। वैज्ञानिक साइंटिस्ट और इधर इन्वेंशन, ये भी VYAPAM में पूछे गए क्वेश्चंस के आधार पर बनाया गया क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन उसमें आते हैं। टीके के बारे में पूछता है कि इस टीके को किसने दिया, जैसे लुइस पास्चर, इसने रेबीज के टीके को दिया था। लुइस पास्चर ने रेबीज के टीके की खोज की थी। चिकन पॉक्स, ये सब एडवर्ड जेनर ने दिया था। किसने दिया था चिकन पॉक्स को? एडवर्ड जेनर ने इसकी खोज की थी। एड्स का ल्यूक, ये नया नया है अभी, ल्यूक मॉन्टेग्नियर, ये जो है इसके टीके की खोज की है, बट ये उतना इफेक्टिव है नहीं अभी तक भी। हैजा का रॉबर्ट कोच ने किया था, जो कॉलरा है उसका कोच नहीं, कसे कॉलरा कसे कोच, आप ऐसे भी याद रखते थे, रॉबर्ट कोच ने किया था, ठीक है। फिर मलेरिया, मलेरिया वाला का किया था चार्ल्स लुई ने। किसने? चार्ल्स लुई ने। तो ये था, आपको याद रखना है। फिर से मैं याद करा देता हूँ, जैसे लुइस पास्चर है, लुइस पास्चर ने रेबीज के टीके की खोज की थी, ये तो याद रह जाएगा आपको। चिकन पॉक्स का एडवर्ड जेनर ने किया था। एड्स का ल्यूक मॉन्टेग्नियर ने किया था। किसने? मॉन्टेग्नियर ने किया था, ल्यूक। तो एड्स का ल्यूक ने किया था। हैजा कॉलरा, कॉलरा का आपको याद रखना कोच, कॉलरा का कोच करके याद रख सकते हो। और मलेरिया का लुई से याद रखना, चार्ल्स लुई, ठीक है, तो याद रखना। सब आमने सामने ही दिए हुए थे, तो जिसमें जिस ऑप्शन में आमने सामने एक का ए दिख रहा है यहाँ पर, ए का वन, बीस, हाँ इसी में ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला, इनमें से कौन सा मलेरिया परजीवी है? अभी बताया था क्या है, प्लाज्मोडियम है, शायद रिपीट हो गया क्वेश्चन, प्लाज्मोडियम ही मलेरिया का परजीवी होता है। अगला, दाद किस प्रकार की बीमारी है? दाद, ये जो दाद आते हैं फंगस होता है ना, फंगल इन्फेक्शन होते हैं, दाद, खाज, खुजली, जैसे गंजापन हो गया, ये सब जो होते हैं आपके फंगल इन्फेक्शन होते हैं, फंगस के द्वारा होता है, ठीक है, किसके द्वारा? फंगस के द्वारा होता है। जैसे और बता दे, और आपको मैं बता देता हूँ, केवल दाद नहीं, खाज कुछ होता है, इचनेस जो बोलते हैं ना, वो एथलीट फुट, एथलीट फुट मतलब आपके अंगूठे पर या पैर के आसपास में घाव जैसा हो जाता है, ये एथलीट फुट, दांत खाज, ये हो गया गंजापन, गंजापन जो होता है, और जैसे कि दमा हो गया, दमा, ये सब जो होते हैं आपके फंगल इन्फेक्शन होते हैं। तो कवकीय है, कवकीय बीमारी है, कवकीय, ठीक है। इसके लिए ट्रिक अगर लिखना चाहो तो लिख भी सकते हो। आ, फंगस वाला फ्रूट, गंजा दमाद खाए फंगस वाला फ्रूट। तो गंजा से गंजापन याद रखना, दमाद के दा पहले वाले से आप याद रखोगे क्या, दमा, फिर आखिरी वाले दस से याद रखोगे दाद, खाए की खा से याद रखोगे खाज, और ये फंगस से होने वाले इन्फेक्शन है करके फंगस यहाँ पर है, ठीक है। और फुट से याद रखना, फ्रूट से याद रखना एथलीट फुट। तो ये सारी चीज़ों को एक साथ आप याद रख सकते हो। और इसी तरीके से बेहतरीन ट्रिक के माध्यम से सारे साइंस के हर चीज़ को, न केवल डिसीज, न केवल बायो, आप फिजिक्स और फिजिक्स में तो बे-, बेसिकली समझना ज़्यादा रहता है, बट फिर भी आप वहाँ पर हम लोग इसका यूज़ करते हैं। और केमिस्ट्री, केमिस्ट्री में जो बहुत ज़्यादा चीज़ों को याद रखने वाला रहता है वहाँ भी ट्रिक के माध्यम से हम लोग याद रखते हैं। तो आप कोर्स को परचेज करके पढ़ सकते हो। अगला, निम्न में से कौन गैर संक्रमण रोग का एक उदाहरण है? गैर संक्रमण मतलब नॉन इन्फेक्शन, नॉन इन्फेक्शन मतलब जो फैलेगा नहीं, इन्फेक्टेड नहीं होगा। तो भैया टाइफाइड ये तो फैलेगा ही फैलेगा ना, bacterial infection, pneumonia, viral infection फैलेगा, इन्फ्लुएंजा भी है। बचा क्या? हाई ब्लड प्रेशर। ये हाई ब्लड प्रेशर ये इन्फेक्टेड नहीं है, ऐसा नहीं है कि किसी व्यक्ति को इन्फेक्टेड आप उसके कांटेक्ट में आ रहे हो तो हो जाएगा, नहीं, एक टाइम पीरियड के बाद, ठीक है। अगर आपको ज़्यादा प्रेशर है किसी चीज़ का तो शायद हाई ब्लड प्रेशर होगा। आपके पुराने आ, समय में आपके पेरेंट्स को अगर रहा होगा तो हो सकता है उसका अफेक्ट आपको देखने के लिए मिले, या फिर आपका एज जैसे जैसे बढ़ते जा रहा है तब ये आएगा। ये इन्फेक्टेड नहीं होता है और ऐसे प्रश्न आने के चांसेस है। चलो अगला देखते हैं। रोगजनक सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकने वाली दवाओं को क्या कहते हैं? रोगजनक मतलब बैक्टीरियल जो भी चीज़ें होती हैं आपके, प्रिवेंट करना है उसको, माइक्रो ऑर्गन्स को। तो माइक्रो ऑर्गन्स को कौन कौन सा दवाई रोकेगा? एंटीबॉडी, एनेस्थेटिक्स, एनाल्जेसिक या एंटीबायोटिक्स। तो ये एंटीबायोटिक्स जो होते हैं ना वो छोटे छोटे जीवाणुओं को रोकता है। कौन? एंटीबायोटिक्स। ये एंटीबायोटिक्स ही है जो हमारे शरीर में क्या करते हैं, <clears throat> छोटे छोटे जैसे घाव अगर हो गया, वाउंड्स हो गए हैं, तो उनको उनको फैलने से रोकता है एंटीबायोटिक्स। एंटीबॉडी क्या करता है? ये तो आपके शरीर में मौजूद होता है। <coughs> सॉरी, अगला देखते हैं, छब छब्बीसवां देखते हैं। इनमें से किस रोग से पीड़ित रोगी नेत्रदान कर सकते हैं? अब नेत्रदान करने में ना व्यक्ति कार्निया का दान करता है, ये बहुत लोगों को पता होगा। कार्निया, कार्निया हमारे आंख का एक पार्ट है जिसको दान किया जाता है नेत्रदान में। बट भैया दान करने से पहले भी ना बहुत सारी चीजों को देखा जाता है कि इस व्यक्ति को कौन कौन सी बीमारी है, कौन कौन सी नहीं है। ऑप्शन में डायबिटीज है, रेबीज है, हैजा है, टिटनेस है। बहुत लोगों के मन में होगा कि सर डायबिटीज आंसर होना चाहिए, सॉरी डायबिटीज नहीं होना, हैजा हो सकता है करके, डायबिटीज नहीं हो सकता आंसर ये लग रहा होगा, लेकिन डायबिटीज ही राइट आंसर होगा। कारण क्या है, कई लोगों को लगता है कि ऑपरेशन करने में डायबिटीज वालों का ऑपरेशन सक्सेसफुल नहीं होता, उनका ऑपरेशन नहीं भी किया जाता। सही बात है, डायबिटीज चेक किया जाता है, बट कार्निया में ना आपका केवल ट्रांसप्लांट करना, उसको निकाल कर अलग लेकर जाना है, ठीक है। वैसे केस में हम लोग वायरल इन्फेक्शन वाले को, क्योंकि वायरल जो होता है हमारे नर्वस सिस्टम में एंटर कर जाता है, डायबिटीज नर्वस सिस्टम में नहीं जाएगा, ये जाएगा।
बैक्टीरिया वाला जाएगा, टिटनेस वाला जाएगा, ये भी बैक्टीरिया से होता है, ये वायरस से होता है रेबीज। तो ये सब क्या हो सकते हैं, हमारे किसी ना किसी सेल में एंटर कर जाए, इसलिए हम लोग ऐसे रोगों का कार्निया नहीं लेंगे। लेकिन डायबिटीज जिसको है वो केवल ब्लड में है, तो उस वाले व्यक्ति के कार्निया को लिया जाता है, क्योंकि कार्निया पर जो ब्लड का अफेक्ट है वो आप आसानी से हटा सकते हो। तो यह ध्यान में रखना, डायबिटीज़ वाले का नहीं। बाकी इसके अलावा जैसे कि हेपेटाइटिस किसी को नहीं ले सकते, पीलिया किसी को नहीं ले सकते हैं, एड्स किसी को नहीं ले सकते हैं, <clears throat> तो ऐसे लोगों का हम लोग नेत्रदान नहीं करते हैं। चलो अगला क्वेश्चन, दंत क्षय का क्या अर्थ है? What is meant by dental caries? भैया दंत क्षय का मतलब है आपके दांत खराब हो रहे हैं, दांत सड़ने लग गए हैं, तो दांतों में जो सड़न है वही तो होगा जी, ठीक है। दांतों का सफेद होना है तो अच्छी बात है, दांत जितने अच्छे सफेद हैं उतना आपका मजबूत दिखेगा। दांतों की सूजन, दांतों की सूजन मतलब वहां पर जो मसूड़े वाले एरिया में होता है वो, तो उसमें सूजन तो हट भी सकता है, लेकिन सड़ना, एक बार सड़ना चालू हो गया तो वापस ठीक नहीं होगा वो, जितने जगह सड़ चुका वो खराब ही हो गया। तो दंत क्षय आपके सड़ने को ही बोला जाता है। अगला, ट्रिपल वैक्सीन नवजात शिशु को निम्न में से किस रोग के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता प्रदान करती है? Triple vaccine provides immunity to the newborn against which of the following disease. जो ट्रिपल वैक्सीन है ना, उसका ट्रिपल वैक्सीन आपको तीन टीके लगाए जाते हैं बचपन में, डीपीटी, डिप्थीरिया, पर्टुसिस और टिटनेस का। यहाँ पर जो भुजे पर, भुजा पर, भुजे नहीं बोलना चाहिए, भुजा, इस भुजा पर आपके बाइसेप्स पर जो टीका लगा होता है ना, वो इसी का होता है, डीपीटी का। डीपीटी में डी आता है डिप्थीरिया, पी आता है पर्ट्यूटिस, इसी को काली खांसी भी बोलते हैं, और टी आता है आपका टिटनेस, हिंदी में धनुषटंकार बोलते हैं, बहुत अटपटा सा नाम है टिटनेस का, ठीक है। ये भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है। तो ये जो होते हैं ये तीन के लिए देते हैं, तो काली खांसी, ठीक है, टिटनेस, खसरा, खसरा नहीं आएगा, ये दोनों तो आते ही, ये नहीं आएगा, चेचक का अलग रहता है। <clears throat> काली खांसी, टिटनेस, डिप्थीरिया, ठीक है, आपका यही राइट आंसर हो जाएगा। इसी को पर्टुटिस भी बोलते हैं, वूपिंग कफ, पर्टुटिस, ये सब काली खांसी के नाम है। Tetanus and diphtheria, option B is a correct answer. आगे देखते हैं अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य है मतलब गलत है भाई। विच स्टेटमेंट इज फॉल्स? काली खांसी को पर्टुटिस कहा जाता है, अभी मैंने बताया सही है। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट आंखों का उपचार है, हाँ ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट जो है आंखों का उपचार है, ये भी सही बात है, ठीक है। नहीं नहीं, ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट आंखों का उपचार नहीं, ये गलत है, ये आंखों का उपचार नहीं होता ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। इसमें देखते हैं प्लेग चूहा, चूहो, चूहे के पिस्सुओं द्वारा होता है, ये तो सही बात है। एंजियोप्लास्टी से हृदय रोग का उपचार किया जाता है, ये भी सही बात है। पीलिया यकृत की एक बीमारी, ये भी सही बात है। हेपेटाइटिस जो होता है, जॉन्डिस जो होता है, वो उसी में होता है। तो केवल आपका गलत कौन सा है इसमें से? ये भी सही है, बी भी सही है, ठीक है। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट आंखों का उपचार है, सही है।
नाम में थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा था, सही है। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट भी आंखों का उपचार है। तो ये सारे के सारे ही सही दिख रहे हैं मुझे, ये भी सही है, ऊपर वाला भी पर्टुसिस बोलते सही है। प्लेग जो चूहे के पिस्सुओं से ही फैलता है, मतलब जूं जो बोलते हैं ना उसी के माध्यम से फैलता है प्लेग जो है। एंजियोप्लास्टी हृदय का रोग है। अगर किसी को नहीं पता हो एंजियोप्लास्टी क्या है तो पहले मैं समझा देता हूँ। एंजियोप्लास्टी में दरअसल क्या होता है कि अगर आपकी सीरा और धमनी में से, धमनी में ही जो आपका शुद्ध खून बहता है, प्योर ब्लड जो प्यूरिफाइड जो ब्लड है वो बहता है, तो अगर धमनी में कहीं पर भी आपके आर्टरीज में अगर कोई ब्लॉकेज आ रहा है तो उसको सफाई किया जाता है इसी एंजियोप्लास्टी के माध्यम से। तो ये होता है सही है। पीलिया यकृत में ही संबंधित बीमारी है, जॉइंटिस जिसको बोलते हैं। तो सभी सही था, हमको पूछा गया था क्या गलत कौन है, तो इनमें से कोई नहीं, आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला है इबोला क्या है? इबोला इज पश्चिमी अफ्रीका में सीमित एक विषाणु रोग, एक सुनामी का नाम, अरब देश में संचालित आतंकरोधी अभियान, अफ्रीकी पहाड़ियों में विस्फोटित ज्वालामुखी। ये ना एक वायरल डिसीज है जो कि आपके अफ्रीका कॉन्टिनेंट में देखने के लिए मिलता है इबोला। ये 2017-18 का जो टाइम था उस टाइम में ये बहुत फैला हुआ था, मतलब महामारी के जैसे फैला हुआ था। कहाँ पर? आपके अफ्रीका में। और उस टाइम के एग्जाम में आपको ये क्वेश्चन देखने को मिला होगा, अगर आप प्रीवियस क्वेश्चन फॉलो करते हैं तो ये आपको उस एग्जाम में देखने को मिला। भले करंट अफेयर के तौर पर आया था, बट अब ये करंट अफेयर उस टाइम के लिए था, लेकिन अब ये क्या है? डिसीज है। अब डिसीज है तो आपके साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, तो याद रखना ही। इबोला क्या है? तो ये विषाणु जनित बीमारी है। कहाँ फैल रहा है, कहाँ ज़्यादातर पाया जाता है? तो ये आपके अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, महाद्वीप में पाया जाता है। अगला है रक्त में यूरिक एसिड की अधिकता खालिस्तान का लक्षण है। The excess of uric acid in the blood in a symptom of, जो हमारे क्लासेस से जुड़े होंगे तो आसानी से पता होगा। इसका राइट आंसर है गठिया, गॉट। गॉट होता रोग क्या है? एक्चुअल में ये रोग है कि ना आपकी जो हड्डियों के जोड़ रहते हैं, विशेषकर आपके अंगूठे के पास, ये अंगूठा जो हमारा पैर का होता है यहाँ पर और यहाँ पर जो हड्डी होती है, इनके बीच में ये यूरिक एसिड क्या होता है, बढ़ जाता है। ये यूरिक एसिड, ये यूरिक एसिड के यहाँ पर अधिकता हो जाएगी और ये इसमें सूजन आ जाता है। इसी को हम लोग गठिया या गॉट रोग बोलते हैं। बहुत दर्द, ज़्यादा पेन होता है जब यूरिक एसिड का जमा हो जाता है। तो आगे देखते हैं, जल से भय किस रोग में लगता है, ये बताने की जरूरत है, ये आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि जल से भय किस रोग का लक्षण है। ठीक है, थोड़ा सा मेहनत कीजिए, ऐसा नहीं कि सर हम लोगों ने तो आज तक कभी थ्योरी नहीं पढ़ा तो नहीं पता। थोड़ा सा मेहनत करेंगे आप इस क्वेश्चन के आंसर जाने के पीछे भी तो आपको हमेशा याद रहेगा और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर क्या पोलियो होगा, क्या खसरा होगा, क्या रेबीज होगा, क्या हेपेटाइटिस होगा, कमेंट करके बताना। बत्तीसवें का। तैंतीस, किसकी न्यूनता के कारण रक्ताल्पता रोग होता है? ठीक है, तो रक्ताल्पता क्या है, आपको इसमें एनीमिया बोल सकते हैं। एनीमिया रोग किसके कारण होता है, किसकी कमी से एनीमिया रोग? तो एनीमिया रोग में ना भैया आपकी फॉलिक एसिड मतलब खून की कमी हो जाती है, तो खून की कमी फॉलिक एसिड, ठीक है, इसकी कमी से होता है, सही है।
विटामिन बी ट्वेल्व, हाँ, क्योंकि ये भी आपके किसको, फोलिक एसिड को रेगुलेट करता है। एनीमिया, विशेषकर जब भी बी ट्वेल्व कम होता है ना तो हमारे शरीर में एनीमिया रोग आ जाता है, तो विटामिन बी ट्वेल्व तो आएगा ही, इसी कमी से होता है, फोलिक एसिड की कमी से होता है, सही है। और लोहा, आयरन, आयरन की कमी से भी एनीमिया रोग होता है, क्योंकि हमारे खून में क्या है, आयरन नामक तत्व पाया जाता है। तो उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, चलो अगला प्रश्न देखते हैं। ल्यूकेमिया एक प्रकार का मानव रोग है जो कि क्या है, ल्यूकेमिया। ये ल्यूकेमिया जो होता है ना बेसिकली आपके डब्ल्यूबीसी में पाया जाता है, और ये डब्ल्यूबीसी सफेद रक्त कोशिकाओं का कैंसर कहलाता है ये ल्यूकेमिया। ठीक है, किसी किसी व्यक्तियों में ये देखने को मिलता है। तो सफेद रक्त कोशिकाओं का कैंसर ही क्या कहलाता है आपका, ल्यूकेमिया कहलाता है। क्या कहलाता है, ल्यूकेमिया एक प्रकार का मानव रोग है जो कि सफेद रक्त कणिकाओं में आता है, cancer of white blood cells. अगला देखते हैं पैंतीसवां, निम्नलिखित कथन सत्य है, निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है याद रखना। यहाँ पर आपके कूट दिए गए हैं, चलो देखते हैं इसको। कूट वाले प्रश्न हम लोग कर रहे हैं धीरे धीरे, आ, इसकी मात्रा हम लोग अपने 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 इस सीरीज में बढ़ाते जा रहे हैं, ताकि आप लोग को जब ऐसा क्वेश्चन आए तो आप लोग उस कूट को वहीं पर कूट दो। ठीक है, तो which of the following statements are correct, क्या है, ल्यूकोडर्मा त्वचा का एक बीमारी है, सही है। ल्यूकोडर्मा ना डर्मा वर्ड आ गया तो डर्मा वर्ड हमेशा त्वचा से रिलेटेड होगा जी, डिसीज वाला पार्ट है तो बीमारी है, ठीक है। एलिसा टेस्ट एड्स का पता लगाने में किया जाता है, हाँ एलिसा टेस्ट किया जाता है, मासोडोमा टेस्ट किया जाता है या मोराडोमा, दो प्रकार, दो तीन प्रकार के अलग अलग टेस्ट होते हैं। तो एलिसा टेस्ट उसमें सबसे उपयोगी होता है एड्स के लिए, सबसे ट्रस्टफुल माना जाता है। तो एलिसा टेस्ट एड्स में परीक्षण में किया जाता है, याद रखना। रीडर पेस्ट मनुष्य में होने वाली विषाणु जनित नहीं, मनुष्य में नहीं, रीडर पेस्ट विषाणु जनित है, ये सही बात है, लेकिन मनुष्य में नहीं होता। तो किसमें होता है, जानवरों में होता है रीडर पेस्ट। आंखें लाल हो जाना, लार ज्यादा बहना, ये सब जो होता है वो पशुओं में होता है, जानवरों में। तो मनुष्य का बीमारी नहीं था, तो ये तो गलत हो गया। हमको पूछा था सत्य कथन करेक्ट कौन सा है, तो एक और दो करेक्ट हो गया, तीन तो नहीं आएगा। कुष्ठ रोग को हैंसन रोग कहते हैं, हाँ बिल्कुल हैंसन रोग के नाम से जानते हैं। कुष्ठ रोग मतलब लेप्रोसी, ये लेप्रोसी जो रोग है ना भैया, ये भी आपका क्या है, विषाणु जनित रोग होता है। क्या होता है, विषाणु जनित रोग के अंतर्गत आता है कुष्ठ रोग, लेप्रोसी। तो लेप्रोसी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है, आपके व्यापम के एग्जाम में भी लेप्रोसी से संबंधित क्वेश्चन आए हैं, ध्यान में रखना कुष्ठ रोग। ठीक है, माफ़ करना, ये बैक्टीरियल है, ठीक है, इसको मैंने अभी बोला था शायद वायरल, ये बैक्टीरियल है भाई, एक बार चेक कर ले रहा था, बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है क्या आपका कुष्ठ रोग। तो कुष्ठ रोग लेप्रोसी जिसको बोलते हैं, लेप्रो इसका ले, लेप्री इसके बैक्टीरिया का नाम भी होता है, याद रखना, कभी अगर पूछा जाए तो काम आ सकता है क्या, लेप्री इसके बैक्टीरिया का नाम होता है। तो कुष्ठ रोग को हैंसन रोग के नाम से भी जानते हैं, ये भी सही बात था। तो तीसरा गलत था, बाकी सही था। एक चौ पांचवा और दिया, उपदंश एक जीवाणु संबंधी, उपदंश मतलब यहाँ पर इंग्लिश में लिखा है सिफिलिस। देखो हिंदी और इंग्लिश में मैंने दोनों में लिखाया है, स्पेशली जब मैंने अपने क्लास में पढ़ाया भी तो सिफिलिस के नाम से ही पढ़ाया। उपदंश ऐसा प्रोनाउंसिएशन या फिर ट्रांसलेशन में आता है, इसलिए मैंने लिखा दिया ताकि हिंदी मीडियम वाले को ऐसा ना लगे भैया एकदम से क्या नया सर आ गया था, हम तो समझ ही नहीं पाए। कभी कभी क्या होता है, पेपर दिलाते दिलाते हम अगर हिंदी मीडियम के क्वेश्चन को प्रीफर कर रहे हैं तो उसी पर हमारा ध्यान रहता है, हम इंग्लिश पे नहीं जा पाते। इंग्लिश वालों को दिक्कत नहीं होता क्योंकि वहाँ पर सिफिलिस दिखे हुए मिलेगा, इसलिए मैंने लिखा दिया ताकि आपके ध्यान में एक बार रहे। तो ये एक जीवाणु संबंधी रोग है, बिल्कुल सही है, ये हमारे जो जनन अंग है उसको प्रभावित करता है। तो एक दो चार और पाँच सही था, तीसरा गलत था, ठीक है। तो एक दो चार और पाँच, option number C, option number C is a correct answer. Code जो था मैं वायरल बोल रहा था, वायरल नहीं हो, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, ठीक। अगला, शरीर में कैल्शियम ऑक्सलेट की बहुत ज़्यादा मात्रा किसके कारण बनती है? तो कैल्शियम ऑक्सलेट किसके कारण बनेगा, के कारण क्या बनती है बहुत ज़्यादा मात्रा में? तो जब भी हमारे शरीर में कैल्शियम ऑक्सलेट का जमाव होता है ना, तो पथरी स्टोन आता है, स्टोन आ जाता है, स्टोन, किडनी स्टोन हमारे शरीर में हो जाता है। टमाटर ज़्यादा खा ले रहे हैं, पालक ज़्यादा खा ले रहे हैं, तो ये सब जब हमारे शरीर में उसकी मात्रा को बढ़ा देता है कैल्शियम ऑक्सलेट की। अगला देखते हैं, रोगों को फैलाने वाले कीड़ों को क्या कहा जाता है? वेक्टर कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? Vector. Transmitter transmitter transport lift विफ्ट नहीं कहते, वेक्टर जो हमारे शरीर में लगातार उसकी मात्रा को इम्प्लीमेंट करता जाता है ना, बढ़ाता जाता है, उसको हम लोग वेक्टर नाम से जाते हैं। टेक्निकल टर्म हो जाता है, क्या पता पूछते, इसलिए क्वेश्चन डाला गया है। चलो आगे देखते हैं। विश्व एड्स दिवस हर साल कब मनाया जाता है? विश्व एड्स दिवस, ये आप लोग कमेंट करके बताना, ये बहुत आसान सा सवाल है, ये लोग इसको आप लोग कमेंट करके बताएंगे। एक दिसंबर, एक जनवरी, चौदह फरवरी, आठ मार्च कब मनाया जाता है विश्व एड्स दिवस? अगला, घेंघा का विकार किसकी कमी के कारण होता है? पोटेशियम, सोडियम, आयोडीन या कैल्शियम? भैया किसकी कमी? घेंघा रोग जो होता है हमें एसोफेगस डिसऑर्डर जो लिखा हुआ है, घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? तो आयोडीन। जब भी आयोडीन की कमी होती है हमारे शरीर में घेंघा रोग की उत्पत्ति हो जाती है। आगे देखते हैं, कैंसर के ऊतकों की जांच के लिए क्या किया जाता है? कैंसर के ऊतकों की जांच के लिए क्या होता है? तो इसके लिए हम लोग जो करते हैं उसको करते हैं हम लोग बायोस्कोपी, बायोप्सी। क्या करते हैं? बायोस्कोपी, बायोप्सी, कोलेडोलॉजी या रेडियोग्राफी। तो कैंसर के ऊतकों की जांच जब की जाती है ना, तो उसको हम लोग नाम से जानते हैं, वो है हमारा रेडियोलॉजी। क्या नाम से जानते हैं उसको?
सॉरी बायोप्सी, रेडियोलॉजी बोलते हैं। रेडियोलॉजी तो उपचार हो जाता है, बायोप्सी किस नाम से जानते हैं? रेडियोलॉजी तो अध्ययन हो जाएगा, जांच को हम लोग बोलेंगे बायोप्सी। क्या कहते हैं? बायोप्सी कहा जाता है, याद रखना, बायोप्सी। अगला प्रश्न, मवेशियों में मुख और पैरों के रोग किसके कारण होते हैं? अभी एक मैंने बताया था आपको रेडर पिस्ट, है ना, वो तो होता है, वो जीवाणु, वो नाम है, लेकिन किसके कारण होता है मैंने बताया था, वो वो होता है आपका वायरल। क्या होता है? वायरल इन्फेक्शन होता है, वायरस के कारण से वो मवेशियों में होता है। अगला है ट्यूबरक्लोसिस के विरुद्ध मुख्यतः कौन सी वैक्सीन का प्रयोग किया जाता है? ट्यूबरक्लोसिस, तो ये बीसीजी का टीका लगाया जाता है। क्या बीसीजी का टीका? ये अधिकतर आपने सुना होगा कि बीसीजी का टीका लगा है, बीसीजी का टीका लगा है, वो इसी के विरुद्ध लगता है, ट्यूबरक्लोसिस के बेसिस। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? टीबी भी बोलते हैं, क्षय रोग, बीसीजी का टीका लगता है। अगला, सीरोसिस रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? सीरोसिस, सीरोसिस किस अंग को प्रभावित करेगा? ये जो सिरोसिस होता है वो बेसिकली आपके यकृत, लीवर को प्रभावित करता है। किसको? लीवर को प्रभावित करता है सिरोसिस, याद रखना, लीवर को, किसको? <coughs> सॉरी, लीवर को प्रभावित करता है। अगला प्रश्न देखते हैं, ऑस्टियोपोरोसिस किस रोग से संबंधित है? ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोपोरोसिस ना भैया, पोर मतलब होता है छेद होना, जैसे मेरा हड्डी है, ऑस्टियो वर्ड हो गया मतलब हड्डी, और पोर मतलब होना छेद होना, ऐसे हड्डियों में संरंध्र बन जाते हैं, छोटे छोटे छेद बन जाते हैं और हड्डी कमजोर हो जाती है, तो ये हड्डी से संबंधित रोग होता है ऑस्टियोपोरोसिस। हड्डी इसमें कमजोर हो जाता है, कैल्शियम की कमी के कारण, फॉस्फोरस की कमी के कारण ये ज़्यादा होता है। आगे, कीमोथेरेपी पद्धति से उपचार किया जाता है, तो किसी को बताने की जरूरत है कि कैंसर, बायोप्सी इसकी जांच का तरीका है और इसके उपचार का तरीका कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी ये सब होते हैं, ठीक है। और रेडियोलॉजी तो पढ़ाई हो जाता है, रेडियोग्राफी पढ़ाई हो जाता है, ठीक। अगला, ओटीसी दवा क्रोसिन एक क्या है? तो क्रोसिन नाम दिख गया ना, ये बहुत यूज करते हैं, अभी सर्दी खांसी चल रहा है जैसे मुझे ही है, तो ये क्रोसिन दवाई करते हैं हम लोग इसमें भैया, इसको हम लोग करते हैं हमारे दर्दनाशक और <clears throat> ज्वरनाशक दोनों के रूप में इसका यूज किया जाता है विशेषकर, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना, ऑप्शन सी मार लो, दर्दनाशक और ज्वरनाशक के रूप में। इससे पहले मैं बताऊंगा कि जो भी इस सेशन को देख रहा है, इस वीडियो को देख रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में शेयर करना, क्योंकि अभी आप लोग एकदम सुस्त पड़ चुके हो, किसी भी वीडियोस में उतने हाइप नहीं आ पा रहे हैं या फिर आप लोग उतना जुड़ाव महसूस नहीं कर रहे हैं, जुड़ नहीं रहे हो। क्या है, क्योंकि वैकेंसी अभी आपको दिख, दिख नहीं रही सामने कोई भी बड़ी सी वैकेंसी है, लेकिन तैयारी ना वैकेंसी आने के पहले से चालू रहती है और जिस दिन वैकेंसी आए ना उस दिन आपको बूस्ट करना होता है और लास्ट एक महीने में केवल और केवल रिवीजन, तो कब कर पाओगे? जब इस चीज़ को पढ़ते रहोगे तब।
ठीक, तो लगातार इसको पढ़ते रहो, पढ़ते रहो, जितना हो सके उतना ज़्यादा एमसीक्यू करते रहो, थ्योरी को पढ़ते जाओ। जब भी ये एग्जाम होगा तब आपको उस पोस्ट को लेने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो उसके लिए अभी से मेहनत करते रहो, ठीक है, क्योंकि अभी मेहनत करते रहोगे ना तो उस टाइम पर शायद आपको उतना परेशानी ना हो जितना बाकी लोगों को होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को देखते रहो, शेयर कर दो ताकि आपके जो फ्रेंड ना भी पढ़ रहे हो उनको भी आप मोटिवेट करने का प्रयास करो, या वीडियोस को शेयर कर दो ताकि ऐसे लोग जो पढ़ना तो चाह रहे थे और शायद अभी एक महीने तक मेरा वीडियो नहीं आया, इस वजह से वो थोड़ा सा छूट गए हों या ट्रैक से हट गए हों कि साइंस हमको दोबारा पढ़ना है, तो उनको फिर से आप इस वीडियो को शेयर करके बता सकते हैं कि क्लासेस फिर से शुरू हो गई है। ठीक, चलिए क्वेश्चन में चलते हैं। मानव में बैक्टीरिया के संक्रमण का सबसे आम इलाज क्या है? एस्पिरिन है, एंटीबॉडीज है, एंटीबायोटिक्स है, एंटीजन्स है। एंटीबायोटिक्स, जब भी बैक्टीरिया रोल आएगा तो हम लोग एंटीबायोटिक का यूज़ करते हैं ना, एंटीबायोटिक हमको डॉक्टर भी लिख कर देता है जब कोई भी बीमारी हो जाती है तो। तो सी इसका करेक्ट आंसर था। अगला है, कौन सा कृमि हाथी पांव का कारण होता है? हाथी पांव के लिए हम लोग क्या बोलते हैं? हाथी पांव के लिए फाइलेरिया बोलते हैं। अब ये फाइलेरिया जब आएगा भैया तो फाइलेरिया के लिए फाइलेरियल वर्म्स आएगा। क्या आएगा? फाइलेरियल वर्म्स आएंगे। ये हमारे पैरों पर जाकर ही पनपते हैं। सांस वांस लेने के माध्यम से हमारे शरीर में एंटर कर जाता है, पानी के माध्यम से हमारे शरीर में एंटर कर जाता है, और ये पनपने के लिए पैरों का स्थान लेता है। और जैसे जैसे पनपते जाता है और एक टाइम के बाद जब ये पूरी तरीके से पनप जाता है ना, तो जो पैर होता है वो फट जाता है और ये कृमि बाहर निकलते हैं। ठीक है, बहुत गंदी बीमारी होती है। सूखा रोग किसे प्रभावित करता है? एक अभी मैंने बताया था क्वासी यॉर्कर और मरास्मस, तो मरास्मस को सूखा रोग बोलते हैं, क्वासी यॉर्कर का सूजा रोग। वो सूखा रोग अलग है। और यहाँ पर जो पूछ रहा है ना किसे प्रभावित करता है सूखा रोग, ये बात कर रहे हैं आपको रिकेट्स के बारे में। किसके बारे में? Rickets. Rickets affect which of the following. तो ये आपके स्केलेटन सिस्टम को करता है। किसको करता है? स्केलेटन सिस्टम को प्रभावित करता है। तो ये सूखा रोग, कंकाल तंत्र, हड्डियों, हड्डियों से तो कंकाल बनता है, तो भैया रिकेट्स हड्डियों को प्रभावित कर रहा है, तो सूखा रोग कंकाल तंत्र भी तो करेगा। ठीक है, और वो वाला जो बोलता तो उसमें मांसपेशी आ जाता। अगला और लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, इटाई इटाई रोग किसके कारण होता है? जो इटाई इटाई रोग है ना, इटाई इटाई को मैं अपने क्लासेस में पढ़ाया भी हूँ, इसको मैंने बताया था पिटाई से याद रखना। किससे याद रखना? पिटाई। पिटाई कब करती हैं मम्मियाँ? जब आप ज़्यादा क्या करते हो? कैंडी। कैंडी से याद रखना कैडमियम। कैंडी से क्या याद रखना? कैडमियम। इटाई इटाई जो रोग होता है वो कैडमियम के कारण होता है। जैसे अभी मैंने आपको बताया मिनी माता पारा, वैसे कैडमियम को याद रखना इटाई इटाई। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन अगर देखना, ये पारा वाला, इटाई इटाई वाला, तीन बार काउंट करके बता रहा हूँ, तीन बार आपके एग्जाम में आए हुए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में। और 2018 जब लगातार वैकेंसी की झड़ी चल रही थी उस समय पर, तो ये दो एग्जाम में लगातार पूछे गए थे। तो हो सकता है वापस व्यापम क्वेश्चन रिपीट करता है, ऐसा नहीं कि नहीं करेगा। बीस बीस क्वेश्चन आ रहे हैं तो ये एक आध क्वेश्चन तो आएंगे ही आएंगे। तो कोशिश यही कीजिए, जो मैंने इतना पढ़ाया है उसको आप पढ़ते रहिए, और जिसको बार बार बोला है कि ये रिपीट हो सकते हैं, इसके आने के पूरे चांसेस रहते हैं, वैसे क्वेश्चन को ज़्यादा ध्यान में रखिएगा, उससे रिलेटेड थ्योरीज ज़्यादा पढ़िएगा। वैसे तो डिसीज अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है, सारी चीज़ों को आपको पढ़ना है और बेहतरीन तरीके से पढ़ने के लिए आप हमारे कोर्स के साथ जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जो भी क्वेश्चन के मैंने जवाब मांगे कमेंट करके जरूर बताना, और क्लासेस कैसा लग रहा है आपको वापस से कमेंट कर, करके जरूर बताइएगा, ताकि मेरा मोटिवेशन फिर से बढ़ता रहे और मैं वीडियोस नए नए लेकर आपके लिए आता रहूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।